Russo Brothers are back with another movie The Gray Man and it looks nice इसका budget 200 million dollar है और वो मुवी में दिखता भी है Of course ऐसी cast रोज देखने को थोड़ी मिलती है Chris Evans as Lloyd Hansen and Ryan Gosling as Sierra Six Main characters in the movie Anna the Armist का भी character अच्छा है लेकिन वो कुछ खास नहीं था और कह सकते है यह एक neutral role था वो story में एक decent part play करती है And I think that थोड़ा और impact होना चाहिए था इस character का Suzanne Briever played by Jessica Henwick यह एक C.I.A. official है जो यह चाहती है कि उसकी और C.I.A. कीमच बस सही रहे बाकी उसको दुनिया से घंटा फरक नहीं पड़ता इसलिए वो हमेंसा Lloyd को criticize करती रहती है और हाँ धनुष को कैसे भूल सकते हैं वो अपने character में बिल्कुल comfortable है Russo Brothers ने धनुष को originally show किया है कोई pretending character नहीं बनाया I would say it's a mysterious character और इसी character के साथ Russo Brothers आगे में भी spin-off भी बनाने वाले हैं और अगर बनाते हैं then it would be fantastic Movie शुरू होती है C.I.A. 6 के साथ जो prison में बन्द है क्योंकि उसने एक agent को मारा है और अब उसको opportunity मिलती है जिसमें उसको C.I.A. के लिए काम करना है एक anonymous agent बनके और एक दूसरे agent को मारना है क्योंकि उसके पास कुछ important information आ गई है which was not meant to happen लेकिन उसको जब पता चलता है कि कुछ C.I.A. operatives corrupt है तो वो भी रोग हो जाता है और उसको hunt करने के लिए Lloyd Hanson को appoint किया जाता है जो basically एक psychopathic tendencies वाला sadistic officer है और torture करना उसकी hobby है Anyways, movie की सुरुवात अच्छी है movie बिल्कुल भी boring नहीं लगती जहां boring scenes हो सकते थे वहाँ तो Chris Evans ही आ जाते है and you cannot predict Lloyd Hanson उसका गुसा होना और मजाग करना एक ही जासा लगता है along with a good acting Chris Evans बहुत पहले सी चाहते थे कि उनको विलेन का रोल करने को दिया जाए पर हम लोगोंने तो mainly Chris Evans को Captain America के रोल में ही देखा है जिसमें वो one of the main superhero play करते थे हाँ और भी दूसरी movies है जैसे Knives Out and Snowpiercer धनुष एक freelance assassin है जिसको Lloyd appoint करता है CRS इसको मारने के लिए धनुष के one of the best action scenes है Six और Danny के साथ in which he do not fights like South movies और maybe आगे आने वाले parts में धनुष देखने को भी मिले और ये movie James Bond और Mission Impossible के level का action दिखाती है हाँ कही कही कुछ जादा ही cliche moments भी है लेकिन ये definitely Six Underground और Red Notice से अच्छी है इसमें सही जगा humor को use किया गया है For Love and Thunder की तरह नहीं कि कहीं कोई मर भी रहा हो वहाँ भी मजा गुसा दिया हो जब अजस्ती कुछ चीज funny बनाने की कोशिश नहीं की Overall movie worth watching है और directors को अच्छे से बता है कि कैसे audience को hook करके रखना है खास कर इस TV and web series के एरा में जिसमें character से connect होना बहुत मुश्किल है पर nevertheless इसका universe भी further expand होगा अगर ये movie successful होती है तो and I think it should क्योंकि इसके ending आगे parts बनाने की भी doors खोलती है ओके आप कुछ spoiler talk हो जाए तो पहले तो मैं बात करना चाहूँगा उस last fight scene की जब Sierra Six और Lloyd दोनों लड रहे होते हैं Lloyd बहुत confident नजार आता है जैसे उसको पहले से ही पता हो कि मैं जीतने वाला हूँ लेकिन वो अपने ही senior CIA official के हाथों मारा जाता है जिसको play किया है Jessica Henwick ने Jessica ने Game of Thrones में भी छोटा सा role play किया था and I personally think इस character के बहुत ही कम scenes थे और इस character को कोई भी आराम से play कर सकता था Lloyd को मारने के पीछे सिर्फ एक यही वज़ा थी कि उसने पूरे agency का नाम खराब कर दिया है इतने ज़्यादा collateral damage और destruction करा के और civilians की जान लेने को तो वो ऐसे कह रहा था जैसे कोई GTA 5 कियल रहा हो और पता नहीं किती यह teams भेजता है Six को मारने के लिए Alpha, Bravo, Charlie, Beta, Gamma और वो सब Six के हाथों मारे जाते हैं उस fight scene में एक और बिजार चीज हुई Sierra Six ने Lloyd को उसकी knife वापस toss कर दी और उसके बाद Lloyd उसको 3-4 बार stab करता है लेकिन उसके उपर stabbing को कोई फरक नहीं पड़ता यह show करता है कि Six एक egoistic man है इसका reference जब Danny उसको train से save करती है तब भे दिखता है और वो Lloyd को यह भी show करना चाहता है कि मैं कितना tough हूँ क्योंकि बजपन उसका trauma से कम नहीं था उसका बाप उसको so-called tough बनाने की training देता था जिसके वज़े से Six एक sympathy less agent बन चुका है मूवी की story old school है और kinda predictable भी है और होगी भी क्यों नहीं जब यह fully एक novel पे based है वही पुराने spy thriller story रहन को follow करती है bottom line यह है that it is one of the best movie of 2022 और probably यह movie Netflix के loose 2 million subscribers को वापस भी ला दे if you loved the video like करो और आजसा ही content देखते है रहन के लिए do subscribe